हेलो एवरीवन, मैं आज आप लोगों को एक एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगी जिसे सरकार ने 17 अप्रैल 2020 को लॉन्च किया है। अगर आपके आसपास में कोई भी कोरोना वायरस इन्फेक्टेड पर्सन आते हैं तो ये एप्लीकेशन आपको बता देगा और इसमें क्या-क्या गाइडलाइंस फॉलो करना है, इसमें इसका भी जानकारी ये एप्लीकेशन में मिल जाएगा। और उस ऐप का नाम है arogya setu. तो चलिए देखते हैं इसे इस्तेमाल कैसे करना। सबसे पहले आपको इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है और उसके बाद आप लैंग्वेज सिलेक्ट करिए और यहाँ पे कुछ गाइडेंस दिया गया है जिसे नेक्स्ट करिए और उसके बाद रजिस्टर नाउ पर क्लिक करिए। और यहाँ पर आप डिवाइस के लोकेशन पूछा जाएगा और ब्लूटूथ पूछा जाएगा जिसे आपको एग्री करना है और आपको यहाँ पर अपने फ़ोन नंबर एंटर कर देना है और उसके बाद एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ एंटर कर देना है। और उसके बाद ये आपसे कुछ पर्सनल क्वेश्चन पूछेगा, जैसे कि आपके नाम, आपके एज, जेंडर, ये सब पूछेगा और ये सब आपको सही सही से एंटर करना है। और ये आपसे ट्रैवल हिस्ट्री पूछेगा, अगर आप कोई बाहर से आए हैं तो ये भी पूछेगा, इसे आप सही तरीके से एंटर कर देना है। और यह देख सकते हैं कि यह आपको अब कितने, अ, सेफ है ये भी ये ऐप से आपको जानकारी मिल जाएगा। और इसमें कई सारे वीडियोस भी है, कई सारी इन्फॉर्मेशन है और न्यू अपडेट है जो कोरोना वायरस के ऊपर कितने परसेंट इन्फेक्टेड है, सारे स्टेटों के नाम, कहाँ कितने परसेंट इन्फेक्टेड है, अ, कितने परसेंट, अ, रिकवर हुए हैं, अ, कितने प्रतिशत लोगों की डेथ हुई है, ये सब आपको इस एप्लीकेशन से जानकारी मिल जाएगा। तो अभी इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए। और आप जब भी कभी घर से बाहर निकलते हैं तो अगर आपके फ़ोन में, अ, ब्लूटूथ और लोकेशन ऑन होना चाहिए और आप अगर बाहर गए तो आप जिस जिस पर्सन से मिलेंगे उसका भी ये एप्लीकेशन डाउनलोड होना चाहिए और उसके फ़ोन तभी ये एप्लीकेशन आपको बता देगी कि आपके पास के लोगों के पास, अ, कोरोना वायरस के इन्फेक्टेड कोई व्यक्ति है तो ये आपको एक गाइडलाइंस देगा कि आपको, अ, उस व्यक्ति से कितने मीटर की दूरी बजाय रखनी चाहिए और उसके बाद आपको क्या-क्या करना चाहिए। इस ऐप आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे देगी। तो आज ही इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए और वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you.